नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम लोग ग्रुप डी का महत्वपूर्ण जानकारी आप लोग को देने वाले हैं। अगर आप लोग भी ग्रुप डी का एग्जाम दिए हैं तो ये वीडियो आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा, अंत तक इस वीडियो को देखिएगा दोस्तों, सारे जानकारी आप लोग को फिजिकल संबंधित इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपको भी लग रहा है कि मेरा नंबर 50 प्लस आ रहा है तो आप लोग अभी से ही फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि फिजिकल में आप लोग को टाइम बिल्कुल नहीं मिलेगा। तो अभी से ही आप लोग फिजिकल में लग जाइए। आज ग्यारह जो अक्टूबर है और ग्यारह अक्टूबर का लास्ट जो एग्ज़ाम हुआ था फाइव फेज का, वो भी ख़त्म हो चुका है। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि आंसर की कब आएगा और रिजल्ट किस महीने प्रकाशित होगा, उसके बाद फिजिकल किस महीने होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किस महीने होगा, वो सारे जानकारी ऑफिशियल इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आंसर की जो है वो 20 अक्टूबर तक आने का संभावना है और रिजल्ट जो है वो आप लोग को नवंबर लास्ट मंथ तक जो है वो आप लोग को प्रकाशित कर दिया जाएगा। जबकि फिजिकल जो है वो दिसंबर और जनवरी में होने का संभावना है और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है ये फरवरी में होने की संभावना है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों चार अक्टूबर को एक ऑफिशियल नोटिस आया था। दोस्तों मैं ये ऑफिशियल नोटिस के आधार पर बता रहा हूँ। ऑफिशियल नोटिस जो कि चार अक्टूबर का आया था और उसमें बताया गया था कि ग्रुप डी का जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो फरवरी 2023 तक क्लियर करा लिया जाएगा। तो अब आप लोग अभी से ही फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फरवरी तक क्लियर आप लोग को हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले महिलाओं का फिजिकल देखते हैं। दोस्तों महिलाओं का जो फिजिकल है कि वजन कम किए बिना एक मौके में दो मिनट में 100 मीटर की दूरी के लिए 20 किलो वजन उठाने और ले जाने में सक्षम होना चाहिए तथा पाँच मिनट और चालीस सेकेंड में, यानी पाँच मिनट चालीस सेकेंड में एक बार में एक हज़ार मीटर की दूरी तय करने में सक्षम होना चाहिए। यानी महिलाओं को जो है वो 20 किलो वजन उठाना है और दो मिनट में 100 मीटर दूरी तय करना है, जबकि 1000 मीटर दूरी जो है दौड़ के तय करना है वो पाँच मिनट चालीस सेकेंड में। तो चलिए दोस्तों पुरुषों का फिजिकल देखते हैं कि इसमें कितना वजन उठाना पड़ेगा और कितना मीटर दूरी तय करना पड़ेगा। दोस्तों पुरुषों में जो है वो वजन कम किए बिना एक मौके में दो मिनट में 100 मीटर की दूरी के लिए 35 किलो वजन उठाने और ले जाने में सक्षम होना चाहिए तथा एक बार में चार मिनट पंद्रह सेकेंड में एक हज़ार मीटर की दूरी तय करने में सक्षम होना चाहिए। यानी पुरुष जो है वो 35 किलो वजन जो है वो दो मिनट में 100 मीटर दूरी तय करेगा और 1000 मीटर दूरी तय जो है वो चार मिनट पंद्रह सेकंड में करना होगा। दोस्तों तब उसे क्वालिफाई माना जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझे तो एक बार और बता देता हूँ। दोस्तों पुरुषों के लिए के लिए जो है वो चार मिनट पंद्रह सेकेंड में एक हज़ार मीटर दूरी तय करना है और 35 किलो वजन जो है वो दो मिनट में 100 मीटर दूरी तय करना होगा, जबकि महिलाओं के लिए पाँच मिनट चालीस सेकेंड में एक हज़ार मीटर दूरी तय करना होगा और सिर्फ 20 किलो वजन जो है वो आप लोग को दो मिनट में 100 मीटर दूरी तय करना होगा। तो दोस्तों, अगर आप लोग फिजिकल स्टार्ट कर दिए हैं तो कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितने समय में कितने दौड़ जो है वो पूरा कर लेते हैं। और जो भी साथी न्यू है वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेलवे संबंधित पल पल खबर आप लोग को मिलता रहे। और सभी लोग इस चैनल को शेयर कर दीजिएगा ताकि जो भी साथी नए हैं वो सभी लोग को जानकारी पल पल पर मिलता रहे।